नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं गनपती धर्मास सनमार्ग मेश रासी वालों राहू और केतु का रासी परिवर्तन हो रहा है 23 सितंबर 2020 को पूरे 18 महिने तक राहू मिठुन रासी से निकल कर सुक्र की रासी ब्रिशब रासी में रहेंगे और केतु मं अगर कुंडली में बिगड़ जाए तो जीवन को परिसानियों से भर देते हैं लेकिन अगर देने पर आ जाएं तो रंक से राजा बना देते हैं अब राहू और केतु का यह परिवर्तन आप मेश रासी वालों के लिए क्या बदलाव लेकर आ रहा है आज हम आप से यही सा प्रेडिक्सन चंदरासी पर आधारित है राहू 23 सितंबर की सुबह पांच बचकर 28 मिनट पर बिस्चिक रासी में आएंगे और 12 अप्रेल 2022 तक रहेंगे केतु 23 सितंबर की सुबह 7 बचकर 38 मिनट पर धनूरासी से बिस्चिक रासी में आएंगे और यहां पर 12 अप्रेल 2022 क की सुबह आठ बचकर 44 मिनट तक रहेंगे अब ऐसे में आपके उपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा देखे राहू छाया गरह है और सुभाव के अनुसार इनको पापी गरह की संग्या दी गई है लेकिन कोई भी गरह सुभ या असुभ नहीं होता लेकिन उसके प्रभाव भले ही असुभ और सुभ होते हैं अब कमजोर गरह निगेटी भी फल देंगे लेकिन चली जानते हैं आप मेस रासी वालों आपके धन्भाव में जब राहू आएंगे तब आपके जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा राहू आपकी रासी से द्वीती भाव में आ भी देंगे और सुरुआत में तो राहू मृक्सिरा नच्छतर में रहेंगे इससे आपको आकस्मिक रूप से धन आता रहेगा यहां पर इस दोरान हो सकता है घर परिवार के लोगों के साथ थोड़ी सी अन्बन हो जाए लेकिन आपके काम में थोड़ी बहुत रुकावट जो लोग कहीं पैसे वेगर लगा के रखे हैं लोटरी जुवा सटा सेर मार्केट इन छेतरों से भी धना आने के योग बनेंगे इसके बाद जब 27 जन्वरी 2021 को मृक्सिरा नच्छतर से निकल कर रहू रोहीनी नच्छतर में प्रवेश करेंगे तब आपके परिवार के आप अगर जमीन जादाद से जुड़ेवे कोई काम करते हैं प्रोपर्टी का काम करते हैं तो उसमें आकस्मिक रूप से लाब भी देगा मा का साथ मिलेगा और जिसके करण आपका भाग्योदे होगा और लाब होने के योग भी बनेंगे लेकिन जैसे ही रहू क्रितिकान चत्र में जाएंगे 2021 के अंत में तब आप अपनी बुद्धी के बल पर अपने दिमाग के बल पर बहुत उचाईयों को चुएंगे क्योंकि इस समय आप धन भी अच्छा कमाएंगे और हर छेत्र में आपका दबदबा कायम रहेगा घर परिबार का साथ मिलेगा जो बिद् लेकिन उसके पहले दो बाते यो इसे में आपके जीवन में कई छेत्रों में आपको सफलता मिलेगी रहू संचार का भी कारझ वी पिरेश का बीकारणग है तो ऐसे में अगर आप बिद्यारतिय पढ़ाई करना चाहते हैं विदेशी नागरिकता लेना चाहते हैं या फिर आप विदेशी कंपणी में नौकरी करते हैं ब्यापार करते हैं तो भी आपको राहू आकस्मिक रूप से सफलता दिलाएगा धनबाव में आकर आपकी आर्थिक स्थिति को बहुत अच्छा करेगा बैंक बैलेंस बढ़ाएगा करजों से मुक्त कर देगा अगर कारोबारी हैं तो काम्यावी मिलेगी नई योजनाए भी बनाएंगे और उसमें सफलता भी प्राप्त करेंगे दूसरी तरफ के तु आपके अस्टमभाव में रहेंगे अब अस्टमभाव जो कस्ट का भाव ह अब यहां पर तनाओं बढ़ेगा घर परिवार के साथ मतवेद होंगे यात्रा वेगेरा अगर आप करते हैं तो थोरा साबधानी के साथ कीजिएगा खर्चे बढ़ाएगा तो धैरे रखना अतियावस्यक होगा क्या करें कि सब कुछ बेतर हो जाए एक तो आप भगवान सनी की अराधना करें ओम संग्सने चरायनमा का रोज साम में कम से कम 21 बार 11 बार जब करें इससे आपको राहत मिलेगी आप सनी बार के दिन अगर कस्ट जादा हो तो काला तिल का दान कर सकते हैं या पास के किसी मंदर में रखाएं किसी को नहीं देना है तो और साथ ही कई छ स्थिवन की स्थिती बेहतर है चीजें यहां पर लेकिन मेश रासी वालों यहां पर थोरी बहुत दिकतें भी बढ़ा रहा है दौर भाग बढ़ेगी अगर आप और विभाईत हैं तो साधी विभा के मामनों में थोरी सी रुकावट दे सकता है और इस में आपकी बहुत सा ना कर किसी के साध साजा कर ली है तो उन योजनाओं में रुकावटें आ सकती है तो इस पर भी ध्यान देना है अगर ओवर ओल कहा जाए तो दूसरा भाव धन का कुटुम का होता है और बैदिक जोतिस में दूसरे भाव में राहु बहुत अच्छा सुब नहीं देता फल क क्योंकि आपकी वानी को कठोर बना देता है जिसके करण रिस्तों में अलगाव आती है पारिवारी जीवन में विवाद होते हैं अपनों के साथ बाद विवाद हो जाता है जो बैपारी हैं जो जौब करते हैं अपने दिमाग कई उच करना होगा और अपनी वानी में मीठा कापन रखना होगा चपरफार सफलताएं मिलेंगी सत्तु विरोधी कहीं आपके खिलाब कोई सद्यांत्र ना रचे इसका भी आपको ध्यान रखना चाहिए यह निगेटी प्रवाव में से एक होगा अगर आप जौब करते हैं तो आपके कारेस्थर पर थोड़ी से तनाव मह लेते हैं लाइप से मैश के तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हरहर महादेब धन्यवार सब्सक्राइब झाल झाल